Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Rajasthan GK के अपवाह तंत्र टॉपिक को हम डिस्कस कर रहे थे। ज्योग्राफी का ये टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है। हमने डिस्कस कर लिया था अरब सागरीय अपवाह तंत्र और अंतःप्रवाही अपवाह तंत्र, ये दोनों हमने डिस्कस कर लिए थे। जो अरब सागरीय अपवाह तंत्र है वो हमारे राजस्थान के अपवाह तंत्र का 17 परसेंट, सत्रह प्रतिशत हिस्सा कवर करता है और सबसे ज़्यादा हिस्सा कवर करता है हमारा अंतःप्रवाही अपवाह तंत्र, जो कि लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा कवर करता है। अब लास्ट है हमारा बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, जो कि 23 प्रतिशत हिस्सा हमारा कवर करता है। आज हम बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र को ही देखेंगे, ठीक है। बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र में चार मेजर नदियों का जिक्र होता है, जिसमें आप सभी को पता होगा सबसे पहले नंबर पर चंबल आएगा, दूसरे पे बनास, तीसरा बेड़च और आयड़ और चौथा गंभीर। इन चार नदियों का ज़्यादा जिक्र होता है। अब हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले चंबल नदी। चंबल नदी का जो उद्गम है वो जनापा पहाड़ी से होता है, जो कि विंध्याचल पर्वतमाला में एमपी में है। ऐसे ही माही नदी का जो उद्गम है वो मैंने आपको बताया था मेहद झील। मेहद झील ये भी विंध्याचल पर्वतमाला में है और अमरोरू पहाड़ी से निकलती है माही नदी। अमरोरू पहाड़ी से निकलती है माही नदी। तो आपको दोनों याद रखनी है, मेहद झील से माही नदी और चंबल नदी जनापा पहाड़ी विंध्याचल पर्वतमाला से। चंबल नदी मिल कहाँ जाती है? यमुना में जाके मिल जाती है, इटावा यूपी में। ऐसे ही यमुना में और कौन सी मिल जाती है? बाणगंगा। लेकिन बाणगंगा जो नदी है वो अंतःप्रवाह की नदी है, ठीक है, ये भी यमुना में जाके मिलती है। तो संगम इसका यमुना इटावा यूपी में हो जाता है। लंबाई, लंबाई इंपॉर्टेंट है, इसकी लंबाई वैसे एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर है, लेकिन राजस्थान में अगर पूछे तो 322 किलोमीटर इसकी राजस्थान में मानी जाती है। अगर पुरानी बात की जाए तो नौ सौ छियासठ किलोमीटर और राजस्थान में 135 किलोमीटर, ठीक है। ये पुराना डाटा था, लेकिन अभी का डाटा क्या है कि एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर इसकी लंबाई है, राजस्थान में 322 किलोमीटर इसकी लंबाई है। अबवाह क्षेत्र, अबवाह क्षेत्र इसका छः जिलों में आता है, ठीक है। जैसे लूनी का छः जिलों में आता है, बनास का छः जिलों में आता है और चंबल का छः जिलों में आता है। कौन कौन से छः जिले हैं? चित्तौड़गढ़, कोटा बूंदी, करौली धौलपुर और सवाई माधोपुर, ठीक है। ये छः जिले हैं जिनमें से ये बहती है। कोटा, करौली धौलपुर और सवाई माधोपुर को डांग क्षेत्र बोलते हैं, कोटा और बूंदी को हया है क्षेत्र बोलते हैं और चित्तौड़गढ़ से ये राजस्थान में प्रवेश करती है। चित्तौड़गढ़ का चौरासीगढ़ नामक एक जगह है, वहाँ से ये प्रवेश करती है। अब इसकी सहायक नदियों की बात कर लेते हैं। सहायक नदियों की ट्रिक है, गुस्से में माँ पापा ने आज काले घोड़े पर, गुस्से में माँ पापा ने आज काले घोड़े पर। गुस्से में इसका मतलब है गुंजाली बार, गुंजाली, गुस्से में का मतलब है गुंजाली, ठीक है। मैं का मतलब है मेज, मेज इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है, मेज। माँ से मांगली, पापा से पार्वती, आप सभी को पता होगा पार्वती चंबल की सहायक है।
ने से निबाज या फिर नेवाज, ठीक है। आ से आहू, आहू और काली सिंध। आहू और काली सिंध पर एक अच्छा क्वेश्चन आता है कि आहू और काली सिंध इन दोनों के किनारे पर, इन दोनों के संगम पर गागरोन दुर्ग स्थित है। ये क्वेश्चन आता है, गागरोन दुर्ग किन दो नदियों के संगम पर है? आहू और काली सिंध। तो आपको याद रखना है गागरोन दुर्ग जल दुर्ग है, झालावाड़ में है, आहू और काली सिंध के तट पर। काले से काली सिंध, घोड़े से घोड़ा पछाड़, पा से परबन। परबन अभी हाल ही में चल रही है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि परबन नदी, परबन नदी जो परियोजना है वो किन किन जिलों के लिए, किन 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 जिलों के लिए लाभदायक है? ये हाल ही में ट्रेंडिंग में क्वेश्चन चल रहा है कि परबन नदी परियोजना किन किन जिलों के लिए लाभदायक है। आप बताइए अगर आपको पता हो तो कमेंट करके। बार बार, बा से बनास और बा से ही ब्राह्मणी, चाकू, चाकण, कूनू और कुराल, से से सीप, ठीक है। तो क्या याद रखना है, गुस्से में माँ पापा ने आज काले घोड़े पर बार बार चाकू से मारा। गुस्से में माँ पापा ने आज काले घोड़े पर बार बार चाकू से मारा। ये ट्रिक आपको जरूर रट लेनी है क्योंकि सहायक नदियाँ पूछी जाती हैं बार बार एग्जाम में। अब बात करते हैं हम इसका मैप में देख लेते हैं। उद्गम इसका जनापाप पहाड़ी से हुआ, चंबल नदी का। चौरासीगढ़ राजस्थान में इसने प्रवेश कर लिया, चित्तौड़गढ़ में। चौरासीगढ़ के बाद भैंसरोड़गढ़ नामक जगह पर चूलिया जलप्रपात बना देती है ये। चूलिया जलप्रपात 18 मीटर ऊंचाई है इसकी, राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है ये, ठीक है। चूलिया जलप्रपात अगर 18 मीटर का ऊंचा कर दें, उल्टा कर दें इक्यासी मीटर, तो इक्यासी मीटर हमारे राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है जाखम बांध। जाखम बांध जाखम नदी पर है। जाखम नदी मैंने आपको पढ़ाई थी, माही की सहायक नदी है, सोम माही जाखम, माही की सहायक है जाखम नदी और इक्यासी मीटर ऊंचा बांध है इसमें। किस, किस जिले में है ये? प्रतापगढ़ जिले में है। ये भी आपको याद रखना है, जाखम बांध प्रतापगढ़ जिले में जाखम नदी पर, ठीक है। तो भैंसरोड़गढ़ में चूलिया जलप्रपात बनाता है। चूलिया जलप्रपात की ऊंचाई 18 मीटर है। इसके बाद हैंगिंग ब्रिज है कोटा में एक चंबल नदी पर, यह भी आपको याद रखना है। यमुना में संगम हो जाता है इसका इटावा यूपी में। सीप इसमें आकर मिलती है। राजसमंद बनास आकर मिलती है। बनास कहाँ से निकलती है ये क्वेश्चन भी आता है, आगे हम पढ़ेंगे भी। बनास खमनौर की पहाड़ियों से निकलती है राजसमंद से, ठीक है। अब बनास, सीप और रामे और इसका बनास, सीप और चंबल, कौन कौन सी नदियां मैंने बोली हैं अभी? बनास, सीप और चंबल, इन तीनों का जो संगम होता है वो होता है रामेश्वर घाट पे। रामेश्वर घाट सवाई माधोपुर में, ठीक है। रामेश्वर घाट पर इनका तीनों का संगम होता है, बनास, सीप और चंबल का। ये जो रामेश्वर घाट है ये मीणाओं का प्रयाग कहा जाता है, मीणाओं का प्रयाग कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आता है कि मीणाओं का प्रयाग किसे कहते हैं? रामेश्वर घाट को कहते हैं, मीणाओं का प्रयाग, क्योंकि मीणा जनजाति यहाँ पर पाई जाती है और उनका प्रयाग इसको कहा जाता है रामेश्वर घाट को। बनास, सीप और चंबल का मिलन यहाँ पर होता है, संगम यहाँ पर होता है।
ठीक है, तो मैंने रामेश्वर घाट में संगम बता दिया किस किस का होता है, सीप, बनास और चंबल का। अब इसमें सहायक नदियाँ हम देख लेते हैं। चंबल में सबसे पहले गुज्जाली, गुंजाली मिल जाएगी, ठीक है, चित्तौड़गढ़ में। आहू और काली सिंध झालावाड़ में आपस में मिलती है, जहाँ पर झालावाड़ में यहाँ पर गागरोन दुर्ग बना हुआ है, जो मैंने आपको ऊपर डिस्कस किया था कि गागरोन दुर्ग बना हुआ है आहू और काली सिंध के तट पर, यहाँ पर मिल जाती हैं। फिर काली सिंध आगे बढ़कर कोटा में, कोटा में कहाँ मिल जाती है, चंबल में मिल जाती है। चित्तौड़गढ़ से ब्राह्मणी आती है और चित्तौड़ में चंबल नदी में मिल जाती है। झालावाड़ से परवन नदी आती है और परवन इसमें मिल जाती है, परवन आहू और काली सिंध मिलके चंबल में मिल जाती है। पार्वती मिल जाती है सवाई माधोपुर में चंबल में आके। फिर इसके बाद करौली में कूनू नदी आके मिलती है और बाद में जाके ये यमुना में मिल जाती है। तो ये इनकी सहायक नदियों का क्रम है जो कि आपको याद रखना है। अब बात करते हैं बनास की। चंबल की सबसे लंबी सहायक नदी पूछे तो वो है बनास। चंबल की सबसे लंबी सहायक नदी बनास है जो कि राजसमंद खमनौर की पहाड़ियों से निकलती है। काली सिंध चंबल की दाईं ओर से सबसे लंबी सहायक नदी। देखो अभी मैंने ऊपर क्या डिस्कस किया था कि बनास तो मिलती है बाईं ओर से सबसे लंबी सहायक नदी, और यदि दाईं ओर से सबसे लंबी सहायक पूछे तो काली सिंध, बाईं ओर से सबसे लंबी बनास और दाईं ओर से काली सिंध सबसे लंबी है। ठीक है, चंबल की दाईं ओर से सबसे लंबी सहायक नदी है काली सिंध। सामेला, काली सिंध में आहू के संगम को झालावाड़ में सामेला कहा जाता है। सामेला मैं आपको बता दिया, गागरोन दुर्ग सामेला नामक जगह पर ही है। काली सिंध में आहू के संगम को झालावाड़ में सामेला कहा जाता है, जिसके किनारे सर्वश्रेष्ठ जलदुर्ग गागरोन स्थित है। गागरोन दुर्ग से संबंधित एक क्वेश्चन मैं और बता देता हूं आपको। संत पीपाजी का नाम गागरोन से जोड़ा जाता है। प्रताप सिंह ये यहाँ के राजा थे, जिनका नाम पीपाजी है। इसके अलावा गागरोन में खींची राजवंश का वंश चलता था। खींची, अचलदास खींची आपने सुना होगा, फेमस थे। और एक यहाँ पर मुस्लिम पीर की दरगाह भी है, वो आप कमेंट करके बताओ किसकी है। मुस्लिम पीर की दरगाह है यहाँ पर, कौन से मुस्लिम पीर की दरगाह है जो कि फेमस है, आप कमेंट करके बताओ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मुस्लिम पीर की दरगाह है, कमेंट करके बताओ आप कौन से पीर की दरगाह है गागरोन दुर्ग में। चंबल की विशेषताएं, चंबल के उपनाम है, इसको चमरवर्ती कहा जाता है, कामधेनु कहा जाता है, बारहमासी कहा जाता है। एकमात्र बारहमासी नदी है राजस्थान की, चमरवती, कामधेनु और बारहमासी। कामधेनु गाय किसे कहा जाता है? राठी को। कामधेनु नदी कहा जाता है चंबल को, और कामधेनु गाय कहा जाता है राठी को। यह भी आपको याद रखना है। अब बात करते हैं त्रिवेणी संगम की। त्रिवेणी संगम मैंने आपको बता दिया, रामेश्वरम घाट में बनता है, पादरा गांव में, सवाई माधोपुर में, चंबल, बनास और सीप का, मीणाओं का प्रयाग इसे कहते हैं, मीणाओं का प्रयाग इसे कहा जाता है, मीणाओं का प्रयाग इसे कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। चूलिया जलप्रपात राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, 18 मीटर इसकी ऊंचाई है, चंबल नदी पर बनता है। स्थिति इसकी भैंसरोडगढ़ में है, भैंसरोडगढ़ में।
अब भैंसरोडगढ़ से और बिजौलिया तक, भैंसरोडगढ़ से और बिजौलिया तक एक पठार फैला हुआ है। आपको कमेंट करके बताना है कौन सा पठार है। भैंसरोडगढ़ से बिजौलिया तक एक पठार है, इसका नाम आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। अगर आपको पता हो तो मैं आपको वहीं आंसर बता दूंगा करेक्ट क्या है, ठीक है। भैंसरोडगढ़ से बिजौलिया तक एक पठार फैला हुआ है, उसका नाम आपको कमेंट करके बताना है। अब बात करते हैं हैंगिंग ब्रिज की। हैंगिंग ब्रिज की स्थिति कोटा में है। लंबाई इसकी एक, एक पॉइंट पाँच किलोमीटर है। लंबाई एक पॉइंट पाँच किलोमीटर है। चंबल नदी पर यह बना हुआ है। गोड़ावड़ प्रजनन केंद्र जैसलमेर और जोधपुर में है। विक्रमशिला अभ्यारण्य बिहार में है। गांगेय सूस के संरक्षण के लिए जाना जाता है। विक्रमशिला अभ्यारण्य गांगेय सूस के लिए जाना जाता है। चंबल में संरक्षित जीव कौन कौन से हैं? चंबल में घड़ियाल संरक्षित है। घड़ियाल सर्वाधिक पाए जाते हैं चंबल में, यह आपको जरूर याद रखना है। इसके अलावा गंगे डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन पाई जाती है। उदबिलाव यहाँ पर पाया जाता है। चंबल नदी में उदबिलाव पाया जाता है, जिसे लुटरा लुटरा कहते हैं। चंबल नदी राजस्थान में सर्वाधिक अवनाल का अपरदन करती है और उत्कात भूमि बनाती है। अवनाल का अपरदन क्या होता है? जब यह बहती है, जल के वेग के कारण मिट्टी का अपरदन होता है, उसे अवनाल का अपरदन कहते हैं, ठीक है। बीहड़ और डांग प्रदेश का भी निर्माण करती है। तो ये तीन चीज़ें बनाती है चंबल नदी: अवनाल का अपरदन, उत्कात भूमि, बीहड़ डांग प्रदेश। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि राजस्थान में मिट्टी का सर्वाधिक जल अपरदन कहाँ होता है? तो वो कहाँ होता है? दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में, यानी कि हाड़ौती के पठार में होता है। और किस नदी का कारण होता है? चंबल के कारण होता है, ठीक है। चंबल के कारण सर्वाधिक जल अपरदन होता है राजस्थान में मिट्टी का। चंबल की बांध परियोजना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। चंबल में तीन चरणों में चार बांधों का निर्माण किया गया है। ऐसा क्वेश्चन आता है कि 100 किलोमीटर के क्षेत्र में तीन बांध बनाए जा बनाए गए हैं इस नदी पर ही, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, 100 किलोमीटर के क्षेत्र में तीन बांध इंपॉर्टेंट है राजस्थान में। कौन कौन से हैं साहब? पहला हमारा बनाया गया गांधी सागर। क्रम भी पूछा जाता है इनका, क्रम भी पूछा जाता है, मैं आपको बता देता हूँ। पहला बांध है गांधी सागर, ये मध्य प्रदेश में है। उसके बाद राणा प्रताप सागर, ये हमारा कोटा में है। इसके बाद हमारा आता है जवाहर सागर, जवाहर सागर, ठीक है। राणा प्रताप सागर बांध ये रावत भाटा चित्तौड़गढ़ में है, रावत भाटा चित्तौड़गढ़ में है। रावत भाटा आपने परमाणु संयंत्र भी सुना होगा, रावत भाटा चित्तौड़गढ़ में है ये। उसके बाद जवाहर सागर बांध आता है और जवाहर सागर बांध के बाद आता है कोटा बैराज। ये क्रम आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। तो गांधी सागर और कोटा बैराज फर्स्ट चरण में बनाए गए, फिर राणा प्रताप सागर बनाया गया सेकंड चरण में, और थर्ड चरण में जवाहर सागर बनाया गया था। जवाहर सागर एक पिकअप बांध है। पिकअप बांध का मतलब वो होता है जब पानी ज़्यादा भर जाता है राणा प्रताप सागर में, तो जवाहर सागर में पानी छोड़ दिया जाता है। सबसे पहले गांधी सागर बनाया गया एमपी में, फिर राणा प्रताप सागर रावत भाटा चित्तौड़ में बनाया गया, जहाँ पर परमाणु संयंत्र भी है।
फिर जवाहर सागर कोटा डैम बनाया गया कोटा बूंदी क्षेत्र में। फिर कोटा बैराज कोटा में बनाया गया था। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि रावत भाटा किस देश के सहयोग से बनाया गया था? रावत भाटा परमाणु संयंत्र किस देश के सहयोग से राजस्थान में स्थापित किया गया था? कमेंट करके बताओ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। रावत भाटा परमाणु संयंत्र किस देश के सहयोग से राजस्थान में स्थापित किया गया? कमेंट जरूर करके बताना। चंबल में अटल बिहारी वाजपेयी जी की अस्थियों का विसर्जन किया गया है। ये कहाँ पर किया गया? कोटा में। कोटा में चंबल में अटल बिहारी वाजपेयी जी की अस्थियों का विसर्जन किया गया है। फर्स्ट चरण गांधी सागर। गांधी सागर की स्थिति है मंदसौर एमपी में यह स्थित है। चंबल नदी पर प्रथम चरण में राजस्थान से बाहर बना हुआ एकमात्र बांध है। जल विद्युत उत्पादन क्षमता है इसकी 23 मेगावाट की 5 यूनिट हैं, तो ऐसे करके 115 मेगावाट इसकी गांधी सागर की क्षमता है, तेईस गुणा पाँच। कोटा बैराज की स्थिति है कोटा में। कोटा बैराज में चंबल का सिंचाई बांध इसे कहा जाता है, जहां सिंचाई के लिए दो नहरें निकाली गई हैं। ये दो नहर इंपॉर्टेंट हैं। कोटा बैराज से दो नहर निकाली गई हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी है? जो बाईं नहर है वो कोटा बूंदी को पानी ले जाती है और जो दाईं नहर है वो कोटा बारह व एमपी को पानी ले जाती है, जिसमें चौदह लिफ्ट नहरें भी हैं। आठ कोटा प्लस बारह को पानी ले जाती हैं और छः एमपी को ले जाती हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दाईं नहर कोटा बारह एमपी, बाईं नहर कोटा और बूंदी को। चौदह लिफ्ट नहर हैं दाईं नहर पर, जिसमें से आठ कोटा और बारह को पानी ले जाती हैं, छः एमपी को ले जाती हैं। सेकंड चरण राणा प्रताप सागर बांध। राणा प्रताप सागर बांध चित्तौड़गढ़ में है। रावत भाटा राजस्थान की सबसे बड़ी बांध परियोजना है ये। इससे रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र को जलापूर्ति होती है। जल विद्युत उत्पादन कितना है? तैंतालीस मेगावाट की चार यूनिट हैं, तो ऐसे करके टोटल एक सौ बहत्तर मेगावाट यहाँ पर उत्पादित होता है। गांधी सागर में कितना होता था? तेईस गुणा पाँच। गांधी सागर में तेईस गुणा पाँच होता था और एक सौ पंद्रह मेगावाट की होता था उत्पादन, ठीक है, गांधी सागर में। और यहाँ पर कितना होता है राणा प्रताप सागर में? एक सौ बहत्तर मेगावाट, तैंतालीस मेगावाट की चार यूनिट हैं। अब बात करते हैं थर्ड चरण की। थर्ड चरण में जवाहर सागर और कोटा डैम बनाया गया। इसकी स्थिति कोटा और बूंदी में है। जल विद्युत उत्पादन होता है यहाँ पर तैंतीस मेगावाट की तीन यूनिट है, निन्यानवे मेगावाट उत्पादन होता है। इसे चंबल का पिकअप बांध कहा जाता है। जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने बोला था कि जवाहर सागर बांध एक पिकअप बांध है, इसमें पानी आता है जब हमारा जलस्तर बढ़ जाता है राणा प्रताप सागर में तो पानी छोड़ा जाता है, वो जवाहर सागर में आता है। राजस्थान में साउथ से नॉर्थ की ओर एवं बाद में ईस्ट की ओर बहने वाली नदी चंबल नदी है। पहले ये साउथ से नॉर्थ की ओर बहती है, फिर बाद में ईस्ट में बहती है। कोटा सवाई, करौली सवाई माधोपुर में ईस्ट में बहती है। अब बात करते हैं दूसरी सबसे बड़ी नदी बंगाल की खाड़ी की बनास नदी।
बनास नदी का उद्गम खमनौर पहाड़ी राजसमंद से होता है। जब ये मैं जब जब मैंने बताया था कि चंबल में ये बाईं ओर से आकर मिलती है, काली सिंध सबसे बड़ी दाईं ओर से आकर मिलती है, तो बनास खमनौर की पहाड़ी राजसमंद से आकर निकलती है और इसमें आकर मिल जाती है। कहाँ पर मिलती है? रामेश्वर घाट में, रामेश्वर घाट में। और वहाँ पर इससे सीप भी मिलती है, सीप, चंबल और बनास। संगम इसका चंबल से रामेश्वर घाट में होता है। लंबाई इसकी 512 किलोमीटर है। लंबाई इसकी ज़रूर याद रखनी है, 512 किलोमीटर, ठीक है। पुरानी लंबाई 480 किलोमीटर थी, लेकिन अब 512 किलोमीटर इसकी लंबाई है, ये आपको ज़रूर याद रखनी है। राजस्थान की राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, राजस्थान की राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी बनास है। अब्बा क्षेत्र इसका मैं बता चुका हूँ, छः जिले में बहती है ये। कौन कौन से हैं? एक तो आता है मेवाड़ का मैदान, इसे आरबीसी से आप याद रख सकते हो। आरबीसी मतलब राजसमंद, भीलवाड़ा और चित्तौड़। आरबीसी मतलब राजसमंद, भीलवाड़ा और चित्तौड़। और एक आप याद रख सकते हो एटीएम। एटीएम मतलब अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। एटीएम मतलब अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। ये जो एटीएम है इसको मालपुरा करौली का मैदान भी कहते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में, एग्जाम में क्या आता है कि मालपुरा करौली का मैदान किस भाग में पड़ता है? तो ये अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर ये बनास नदी का अपवाह क्षेत्र है और पूर्वी भाग में पड़ता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है।